जटाटवी गलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमद्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि के जातकों को शरद पूर्णिमा के दिन क्या करना चाहिए जिससे कि अखंड लक्ष्मी का निवास आपके घर में रहे, पैसों की कोई तंगी नहीं हो, सुख शांति बनी रहे, आपका सेहत अच्छा रहे। तो शरद पूर्णिमा की जो रात है, शरद पूर्णिमा का जो दिन है, वो काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। चंद्रमा इस दिन संपूर्ण सोलह कलाओं से युक्त होता है। खगोल शास्त्र के अनुसार शरद पूर्णिमा को चांद धरती के सबसे निकट होता है, जिस वजह से पृथ्वी पर उसके किरणों का जो प्रभाव है वो बहुत अधिक रहता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन धन की देवी लक्ष्मी का जन्म हुआ था। माना जाता है कि इस दिन शुरू किया गया काम हमेशा सफल होता है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी के साथ पृथ्वी पर भ्रमण करती है और उस दिन माता लक्ष्मी का काम ही है धन देना, संपत्ति देना। वो ढूंढती है कि हम किसे दें, कौन मेरी आराधना कर रहा है, कौन मेरी पूजा कर रहा है। ज्योतिष के अनुसार चंद्रमा मन का कारक होता है, जो राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालता है। इसलिए शरद पूर्णिमा पर अपनी राशि अनुसार जब उपाय करते हैं तो निश्चित तौर पे वो जो उपाय है वो फलीभूत होता है। इस दिन चंद्रमा से अमृत की वर्षा होती है, जो धन, प्रेम और सेहत तीनों देती है। प्रेम और कलाओं से परिपूर्ण होने के कारण ही भगवान श्री कृष्ण ने इस दिन महारास रचाया था। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इस वीडियो में बता देते हैं मकर राशि। मकर राशि के जातक बहते जल में चावल बहाएं, आपकी मनोकामना पूरी होगी। इसके अलावा आप तिल के लड्डू के साथ खीर दान कीजिए, जो खीर है वो। मकर राशि का स्वामी शनि है। गुरु आपकी राशि से अष्टम राशि में, जो कि अशुभ होता है। तो जब आप बहते हुए पानी में चावल बहाएंगे ना, तो उससे आपकी मनोकामनाएं पूरी होगी। शरद पूर्णिमा पर महालक्ष्मी को खीर, छुहारे की खीर, मेवे की खीर की भोग लगाएं। गाय के दूध में माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए उन्हें खीर बहुत पसंद है। तो मकर राशि वाले, हमने आपको बता दिया कि आपको क्या करना है और डेफिनेटली कीजिए, आपको ये उपाय बहुत फलेगा। अब कुंभ राशि।
कुंभ राशि के लोगों का स्वामी शनि है, इसलिए इस पर्व पर शनि के उपाय करें तो विशेष लाभ मिलेगा। आप दृष्टिहीन या अंगहीन व्यक्ति को भोजन करवाइए, आपको आपके कामों में सफलता मिलेगी। शरद पूर्णिमा के दिन माता अष्टलक्ष्मी की तस्वीर लेकर उस पर केसर का तिलक लगाइए, कमल का पुष्प चढ़ाइए, अष्टकम पढ़ें। इस उपाय से कुंडली में चाहे जैसा भी योग हो, महालक्ष्मी अपने भक्त के जीवन में अचल ऐश्वर्य प्रदान करती है। अचल ऐश्वर्य तो आप समझ ही सकते हैं। कुंभ राशि वाले अचल ऐश्वर्य मिलेगा आपको। कुष्ठ रोग से पीड़ित लोगों को भोजन करवाइए, खीर के साथ तिल का दान कीजिए। अब मीन राशि। मीन राशि के जातकों को शरद पूर्णिमा के दिन अपने घर पे ब्राह्मणों को भोजन करवाना चाहिए। खीर में केसर मिलाकर दान कीजिए, खुद भी खाइए, आपकी समस्त परेशानियां झटके में दूर होगी। मीन राशि के जातक, हम एक चीज़ और आपको बता दें जो कि बहुत ज़रूरी है आपके लिए जानना। शरद पूर्णिमा के अवसर पर आपकी राशि में हो सकता है कि अपूर्ण चंद्रोदय होगा, इसलिए आप सुख, ऐश्वर्य और धन की प्राप्ति के लिए ब्राह्मणों को भोजन करवाइए। शरद पूर्णिमा पर तांबे के बर्तन में चावल भरकर किसी ब्राह्मण को दान करें और साथ में दक्षिणा भी दीजिए, बहुत पुण्य की प्राप्ति होगी। इस दिन ब्राह्मण को खीर, कपड़े ये सब देंगे तो आपके घर, आपके घर में महालक्ष्मी का वास होगा।
हमारे channel Gyan-The Treasure subscribe करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अपलोड्स हैं, जितने भी पॉपुलर अपलोड्स हैं, वो आपके पास ऑटोमेटिक मिलते चले जाएंगे। और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपुलर चैनल्स जिसे देखकर आप इंटरटेन होंगे। So please subscribe my channel and please tap the bell. Thank you.